किसी गांव में विमल नाम का एक गरीब किसान रहता था। उसके पास एक छोटी सी जमीन थी जिस पर वह खेती कर अपना गुजर बसर किया करता था। विमल का पड़ोसी था रामू, जो हमेशा विमल से ईर्ष्या करता था, लेकिन विमल उसे अपने भाई की तरह मानता था। एक दिन रामू बोला, क्यों विमल, क्या इस बार अपने खेतों में सरसों की फसल करोगे या नहीं? विमल ने कहा, क्या रामू भाई, आपको तो अच्छे से पता है ना, पिछले साल सरसों की फसल हमारे खेतों में अच्छी नहीं हुई थी। रामू बोला, मेरी बात मानो विमल, यह खेती तुम्हारे बस की नहीं, तुम मंडी में पल्लेदारी करना शुरू कर दो। <laughs> यह सुनकर बेचारा विमल उदास होकर अपने काम में लग जाता है। एक दिन विमल अपने खेतों की तरफ जा ही रहा होता है। विमल बोला, अरे आज तो बहुत गर्मी है, प्यास भी बहुत तेज से लग रही है भाई। अरे वो रहा पानी। विमल उस मटकी में से पानी निकालता है और पीने लगता है। तभी उसे एक आवाज़ आती है जो एक बूढ़ी अम्मा की होती है। अम्मा बोली, अरे कोई है यहाँ? कोई मुझे पानी पिला दो, कोई मुझे पानी पिला दो। विमल बोला, अरे ये किसकी आवाज़ आ रही है? तभी विमल थोड़ी दूर पर चलता है और देखता है कि एक झोपड़ी है जिसके अंदर बूढ़ी अम्मा है जो चारपाई पर लेटी लेटी चिल्ला रही है। विमल तुरंत उसके पास जाता है। विमल बोला, क्या हुआ, तुम ठीक तो हो? बोलो अम्मा, मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ? अम्मा बोली, बेटा मैं कई दिनों से प्यासी हूँ, मुझे पानी पिला दो। विमल बोला, अच्छा अम्मा, मैं अभी तुम्हारे लिए पानी लेकर आता हूँ। इसके बाद विमल घड़े के पास जाता है और उस अम्मा के लिए पानी लेकर आता है। विमल ने कहा, ये लो पानी पी लो। बूढ़ी अम्मा पानी पीती है। अम्मा बोली, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद, मैं पूरी तरह बूढ़ी हो चुकी हूँ, अब मुझसे उठा नहीं जाता और कई दिनों से प्यासी भी थी। तुमने मुझे पानी पिलाया है, ना जाने कब मैं इस संसार को त्याग दूं बेटा।
विमल बोला, लेकिन क्या अम्मा, तुम्हारा इस दुनिया में कोई नहीं है? अम्मा बोली, नहीं बेटा, मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है। लेकिन बेटा, क्योंकि तूने मुझे पानी पिलाया है तो मैं तुझे एक राज की बात बताती हूँ। बेटा, तुम्हारे हाथों पानी पी लिया, अब शायद मैं स्वर्ग प्रस्थान कर जाऊँ। जाने से पहले तुम्हें एक राज बताती हूँ। मेरे घर के सामने जो नीम का पेड़ है, उसके नीचे बहुत पुराना चमत्कारी पिटारा छुपा हुआ है, जो मैं तुम्हें भेंट देना चाहती हूँ। उसका कभी दुरुपयोग मत करना, और कोई अगर उसका दुरुपयोग करे तो उसे वहीं छुपा देना। विमल बोला, क्या चमत्कारी पिटारा? अच्छा ठीक है, मैं कभी उस चमत्कारी पिटारे का अपनी ज़रूरत से अधिक इस्तेमाल नहीं करूँगा और ना ही किसी को करने दूँगा। विमल वहाँ से उस नीम के पेड़ के पास जाता है और उसके पास वाली ज़मीन को खोदने लगता है। तभी उसे मिट्टी में से एक लकड़ी का पिटारा दिखता है। विमल बोला, अरे रे, यह वही लकड़ी का चमत्कारी पिटारा है। अम्मा की कही हुई बात सच हो रही है। वह पिटारा लेता है और अपने घर जाता है। विमल की पत्नी बोली, जी आ गए आप, कब से मैं आपकी राह देख रही हूँ, और क्या, और यह क्या ले रखा है जी अपने हाथों में? किसका लकड़ी का पिटारा उठाकर आप लाए? विमल बोला, अरे भाग्यवान, यह चमत्कारी पिटारा है। हम जो भी चीज इसमें डालेंगे वह दुगनी हो जाएगी। विमल की पत्नी बोली, यह क्या कह रहे हैं जी, क्या सच में ऐसा हो सकता है? जी आप यहीं रुकिए, मैं अभी आती हूँ। थोड़ी देर बाद उसकी पत्नी हाथ में एक मूंगफली का दाना लेकर आती है और लकड़ी के पिटारे में वह मूंगफली का दाना डाल देती है। तभी उस पिटारे में बहुत सारी मूंगफली आ जाती है। दोनों ही यह देखकर हैरान रह जाते हैं। विमल बोला विमल बोला, देखा तुमने भाग्यवान, यह सच में एक चमत्कारी लकड़ी का पिटारा है। हम जो भी इसमें चीज डालेंगे वह दुगनी हो जाएगी। विमल की पत्नी बोली, हाँ जी, आप बिल्कुल सच कह रहे हैं। यह सच में चमत्कारी लकड़ी यह सच में चमत्कारी लकड़ी का पिटारा है। अब विमल को जो भी चाहिए होता उसे वह लकड़ी के पिटारे में डालता और वहीं उसके सामने बहुत अधिक मात्रा में आ जाता।
विमल अब बहुत खुश था। वह अब अपनी जिंदगी खुशहाली से बिता रहा था। लेकिन विमल कभी भी उस लकड़ी के पिटारे का गलत उपयोग नहीं करता। एक दिन विमल उस पिटारे के साथ अपने खेत पर जा रहा था, जहां वह खेती करता था। विमल बोला, अरे रे, मेरी गेहूं की फसल होने में तो अभी काफी समय है, लेकिन घर पर तो गेहूं का एक भी दाना नहीं है। ऐसे में मैं आगे क्या करूंगा? थोड़ी देर सोचने के बाद विमल बोला, क्यों ना मैं इस पिटारे में गेहूं के कुछ दाने डाल दूं। इसके बाद मेरे सामने गेहूं के ढेर लग जाएंगे और तब तक मैं उन्हीं से काम चला लूंगा। अरे, लेकिन मेरे गेहूं की फसल तो बिल्कुल हुई ही नहीं है, फिर गेहूं के दाने कहाँ से लाऊं? विमल थोड़ा दूर चलता है। पास ही उसका रामू नाम का एक पड़ोसी था जो अपने खेतों में काम कर रहा था। विमल बोला, रामू भाई, जरा गेहूं के दाने चाहिए थे तुमसे। रामू बोला, अरे भाई, गेहूं के थोड़े दानों का भला तुम क्या करोगे? खैर, यह लो गेहूं के दाने। रामू उसे अपनी फसल में से गेहूं के कुछ दाने निकाल कर देता है। विमल रामू से गेहूं के दाने लेकर वहां से चल देता है, लेकिन रामू को यह बात कुछ हजम नहीं होती और वह विमल के पीछे पीछे जाने लगता है। एक जगह छुपकर रामू विमल को देखने लगता है। तभी विमल अपने उसे लकड़ी के पिटारे में गेहूं के दाने डालता है। देखते ही देखते उन गेहूं के दानों से काफी गेहूं हो जाते हैं। यह देखकर रामू हैरान रह जाता है। रामू बोला, अरे यह क्या, इस विमल के बच्चे ने तो मुट्ठी भर गेहूं के दाने से इतने गेहूं कैसे बना लिए? इसके बाद वह आदमी वहां से अपने घर जाता है और अपनी पत्नी को विमल की सारी बात बताता है। रामू की पत्नी कहती है, यह क्या कह रहे हैं आप? क्या सच में विमल के पास कोई चमत्कारी लकड़ी का पिटारा है? आप एक काम करिए जी, वह लकड़ी का पिटारा ले आइए, वहां उससे फिर हम उसमें पैसे डालेंगे, जिसके बाद हमारे पास बहुत सारे पैसे हो जाएंगे। ऐसे ही हम बहुत अमीर हो जाएंगे। रामू बोला, अरे भाग्यवान, मैं कैसे उस विमल से वो चमत्कारी लकड़ी का पिटारा ला सकता हूँ? वह पिटारा विमल मुझे कभी नहीं देगा।
रामू की पत्नी ने कहा, मैं कुछ नहीं जानती, कुछ करिए, लेकिन वह चमत्कारी पिटारा लेकर आइए। जरा सोचिए ना, हम उस पिटारे की मदद से कितना कुछ पा सकते हैं। रामू बोला, हाँ हाँ भाग्यवान, ठीक है, करता हूँ कुछ। रात को सभी गांव वाले सो रहे थे। रामू चुपचाप अपने घर से निकला और विमल के घर जा पहुंचा, जहां वह देखता है कि विमल अपनी पत्नी के साथ सो रहा है। रामू बोला, पता नहीं इस विमल के बच्चे ने वह चमत्कारी लकड़ी का पिटारा कहाँ छुपा रखा होगा। इसके बाद रामू इधर उधर नजर डालने लगा और देखते ही देखते एक छोटी सी मेज पर उसे वह चमत्कारी लकड़ी का पिटारा रखा हुआ दिख गया। रामू बोला, अरे वो रहा चमत्कारी लकड़ी का पिटारा। रामू लकड़ी का चमत्कारी पिटारा चुरा लेता है और उसे अपने घर ले जाता है। तभी उसकी पत्नी रामू को देर रात घर लौटते देख लेती है। रामू की पत्नी बोली, इतनी रात कहाँ गए थे जी, और यह क्या है हाथ में? कहीं यह वह चमत्कारी लकड़ी का पिटारा तो नहीं है? रामू बोला, हाँ हाँ भाग्यवान, यह देखो, मैं चमत्कारी लकड़ी का पिटारा ले आया हूँ। रामू उसमें दस रुपए का नोट डालता है। जैसे ही वो नोट डालता है, देखते ही देखते पिटारे में बहुत सारे नोट हो जाते हैं। रामू की पत्नी बोली, देखिए जी, हमारे पास कितने सारे रुपए हो गए थोड़ी ही देर में। अब तो हम इस गांव में सबसे अमीर हो जाएंगे। हाय, अब कोई भी इस गांव में हमसे ऊंची आवाज में बात नहीं कर पाएगा और अब आपको पूरा दिन गधों की तरह खेतों में मेहनत की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब तो मैं इन पैसों से बहुत सारे गहने लूंगी। हाय रे, अब हमारे पास कितने पैसे होंगे। अब तो हमें अमीर होने से कोई नहीं रोक सकता। रामू बोला, वह सब तो ठीक है भाग्यवान, लेकिन तुम अब इस चमत्कारी पिटारे को छुपा दो। अगर किसी ने देख लिया तो शामत आ जाएगी। हाँ। रामू की पत्नी बोली, ठीक है जी, अभी छुपा देती हूँ इसे। सुबह होते ही विमल की पत्नी बोली, अरे सुनिए जी, ना जाने वह चमत्कारी लकड़ी का पिटारा कहाँ गया, यहीं तो रखा था। यह सुनकर विमल उसके पास आता है। विमल बोला, क्या हुआ भाग्यवान, आखिर कहाँ गया वह पिटारा? तुमने तो यहीं रखा था ना?
विमल की पत्नी बोली, हाँ जी, मैंने तो यहीं रखा था, लेकिन अब यहाँ नहीं है जी। विमल बोला, हे भगवान, ना जाने कहाँ होगा वह चमत्कारी पिटारा, कौन चोरी करके ले गया होगा। बस जो भी ले गया है वो उस चमत्कारी पिटारे का दुरुपयोग ना करे। दोनों बहुत दुखी हो जाते हैं। उधर रामू और उसकी पत्नी रोज उस पिटारे में एक नोट डालते, जिसके बाद बहुत सारे नोट हो जाते और वह उन्हें एक बोरी में रख लेते। रामू की पत्नी बोली, जब तक हमारे पास बहुत सारे पैसे इस चमत्कारी पिटारे से इकट्ठा नहीं होते, तब तक हम किसी को भी यह पता नहीं लगने देंगे कि यह पिटारा हमारे पास है। हम इससे पहले बहुत सारे नोट जोड़ लेते हैं। देखते ही देखते वह पैसों से बोरी भरना शुरू कर देते हैं। रामू की पत्नी बोली, चलिए जी, अब हम इस बोरी को अंदर कमरे में छुपा देते हैं। रामू बोला, हाँ हाँ भाग्यवान, तुम सही कह रही हो, चलो इसे अंदर कमरे में छुपा देते हैं। इसके बाद दोनों पैसों से भरी बोरी एक कमरे में छुपा देते हैं। अगले दिन विमल अपने खेत में जा रहा होता है, तभी उसे रास्ते में रामू मिलता है। रामू बोला, और भाई विमल, कहाँ जा रहे हो? अरे बड़े उदास नजर आ रहे हो, सब ठीक है ना? विमल बोला, हाँ सब ठीक है, तुम बताओ तुम्हारी फसल कैसी हुई? रामू बोला, फसल? कैसी फसल भाई? अब मुझे फसल बोने की कोई जरूरत नहीं, समझे भाई? विमल बोला, क्यों भाई, जरूरत क्यों नहीं है? रामू ने मन में कहा, अरे यह क्या बोल दिया मैंने, कहीं इस विमल को मुझ पर संदेह ना हो जाए। रामू बोला, अरे नहीं नहीं, मैं तो ऐसे ही मजाक में बोल रहा था। जरूरत क्यों नहीं है भाई, बिल्कुल होगी, वही तो इकलौता सहारा है हमारा। आखिर एक एक पैसा तो फसल की बुआई से ही आता है अपने पास ना। अच्छा विमल, अब मैं चलता हूँ। इसके बाद रामू वहां से चला जाता है, लेकिन विमल को उसकी बात हजम नहीं होती। विमल बोला, आखिर इस रामू ने ऐसा क्यों बोला कि उसे अब फसल की कोई जरूरत नहीं? कहीं इसी ने तो वह चमत्कारी पिटारा नहीं चुराया? हे भगवान, अगर इसी ने वह पिटारा चुराया होगा तो जरूर यह उसका गलत इस्तेमाल करेगा। अब मैं क्या करूं? मुझे वह पिटारा जमीन से निकालना ही नहीं चाहिए था।
विमल बहुत सोच में पड़ जाता है। तभी विमल रामू के घर जाता है। रामू विमल को देखकर थोड़ा चौंक जाता है। रामू बोला, अरे रे विमल भाई, कैसे आना हुआ तुम्हारा? सब ठीक तो है ना? विमल बोला, अरे हाँ हाँ भाई, सब ठीक है। मैं यहाँ से गुजर रहा था तो सोचा कि तुमसे ही मिलता चलूं भाई। रामू बोला, अच्छा मुझसे मिलने आए हो। अच्छा कोई बात नहीं भैया, आओ आओ बैठो। विमल वहीं एक चारपाई पर बैठ जाता है। विमल बोला, अरे भाई जरा एक गिलास पानी तो पिलाना। रामू बोला, भाई क्यों नहीं, अभी लाता हूं। रामू जैसे ही अंदर जाता है, विमल इधर उधर देखता है। उसे एक बंद कमरा दिखता है। विमल उस कमरे के पास जाता है, उसकी खिड़की में झांक कर देखता है। अंदर उसे चमत्कारी पिटारा दिखता है। यह देखकर विमल चौंक जाता है। विमल बोला, इसका मतलब इस रामू ने ही मेरे घर से लकड़ी का चमत्कारी पिटारा चुराया है। तभी यह रामू बोल रहा था कि अब इसे खेती करने की कोई जरूरत नहीं। हे भगवान, यह जरूर चमत्कारी पिटारे का गलत उपयोग करेगा। मुझे यह चमत्कारी पिटारा यहां से लेकर जाना होगा और वापस इसे नीम के पेड़ के नीचे दफनाना होगा। विमल वहां से चला जाता है और रात को वापस रामू के घर जाकर पिटारा चुरा लेता है। विमल बोला, बूढ़ी अम्मा ने कहा था कि इस चमत्कारी पिटारे का दुरुपयोग नहीं होना चाहिए, इसलिए अब मैं वापस इसे वहीं दफना दूंगा। विमल उसी जगह जाकर फिर से मिट्टी के अंदर उस चमत्कारी पिटारे को छुपा देता है। सुबह होते ही रामू देखता है कि जिस कमरे में उसने पिटारा रखा था वहां पर नहीं था। रामू बोला, अरे रे, कहाँ गया वह पिटारा? आखिर कहाँ गया वह पिटारा? यही तो रखा था, कहाँ चला गया? रामू की पत्नी बोली, क्या हुआ जी, क्यों चिल्ला रहे हो? रामू बोला, अरे भाग्यवान, वह पिटारा नहीं मिल रहा है, लगता है कोई इसे यहां से लेकर गया है। रामू की पत्नी बोली, क्या बोल रहे हो? हे भगवान, अब हम पैसे इकट्ठा नहीं कर पाएंगे, अब तो पिटारा चला गया जी। रामू बोला, चुप हो जाओ भाग्यवान, जितने पैसे हमने बोरी में इकट्ठा किए हैं चलो उन्हें भी बाहर निकाल लेते हैं। और अब पैसे तो आने से रहे। दोनों एक बंद कमरे की तरफ जाते हैं। जैसे ही कमरे का दरवाजा खोलते हैं, देखते हैं कि बहुत सारे चूहे नोटों की बोरी के आसपास मंडरा रहे थे। रामू की पत्नी बोली, अरे रे, ये चूहे कहाँ से आ गए?
रामू नोटों की बोरी खोलता है तो दोनों हैरान रह जाते हैं। उन नोटों को चूहे कुतर चुके थे। रामू की पत्नी बोली, अरे यह क्या हो गया जी? हमारे सारे पैसे तो ये चूहे कुतर गए, यह कैसे हो गया जी? हाय हाय, हम तो बर्बाद हो गए जी। हमारे ज़्यादा पैसे पाने की लालच ने बर्बाद कर दिया हमें। इसके बाद दोनों सिसक सिसक कर रोने लगते हैं।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी? अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।